नमस्कार दोस्तों, जब आप online train का ticket book करते हो तो आपको regret train देखने को मिलती है, लेकिन ये हमेशा नहीं मिलेगी, आपको कभी कभार ही देखने को मिलती है। अब सवाल यहाँ पर ये आता है कि regret का मतलब क्या होता है और क्या जिस भी train में ये regret देखने को मिल रहा है तो क्या इस train में ticket book करने का कोई और तरीका है या फिर नहीं है। आज मैं आपको इसी के बारे में डिटेल से बताने वाला हूं, इसलिए वीडियो को एंड तक जरूर देख लेना। तो देखिए दोस्तों, regret का मतलब होता है khed pragat karna। Railway अपने कस्टमर के साथ में khed pragat कर रहा है। अब वो क्यों कर रहा है मैं आपको ये भी बता देता हूँ। तो देखिए दोस्तों, जब भी आप online ticket book करते हो तो सबसे पहले आपको कंफर्म सीट मिलती है, इसके बाद से आरएसी मिलती है और इसके बाद से वेटिंग का ticket मिलता है। ये आप लोगों को पहले से पता होगा। वेटिंग का ticket book करने का भी एक लिमिटेशन होती है, एक संख्या होती है कि इस संख्या तक का ही आपको वेटिंग का ticket मिल सकता है। इसके बाद भी लोग करे जा रहे हैं, इसके बाद से वहाँ पर regret देखने को मिल जाता है। तो इसका मतलब यही होता है कि railway आपसे बोल रहा है कि हमें खेद है कि अब आप ticket book नहीं कर सकते। तो आप इसको एक प्रकार का फुल स्टॉप समझ सकते हो कि regret लग गया है, इसका मतलब ये है कि अब आप वेटिंग का भी ticket book नहीं कर सकते। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप इस train में ticket book नहीं कर सकते। किस प्रकार से कर सकते मैं आपको ये बता देता हूँ। तो देखिए दोस्तों, जब भी आप online ticket book करते हो और अगर आपने general quota select किया है तो आपको regret देखने को मिल जाएगा। लेकिन 24 घंटे पहले जैसे ही tatkal का कोटा ओपन होता है उससे पहले ही अगर आपने tatkal का कोटा सिलेक्ट करके उसी train में अगर आप सर्च करोगे तो जो भी tatkal का सीट available होगी आपको वहाँ पर शो हो जाएगी। लेकिन मैंने नोटिस किया है कि सेकेंड सीटिंग कोच में, जिसको आप टू एस कोच बोलते हो, उसमें not available बता रहा था। लेकिन स्लीपर का या फिर एसी का आप सर्च करोगे तो आपको सीट अवेलेबल बता दी जाएगी। तो आप ऑनलाइन regret होने के बाद भी आप tatkal की ticket book कर सकते हो और आप इस train में जर्नी कर सकते हो। मैंने ये सब प्रैक्टिकली करके देख लिया, इसलिए आप लोगों को बता रहा हूँ। ये तो रही online regret ticket की बात। अब बात करते हैं railway काउंटर की। तो देखिए दोस्तों, जैसे ही आपने online train को सर्च किया, अगर आपको वहाँ पर regret देखने को मिल रहा है तो आप सोचते हैं यार क्यों ना मैं अपने railway काउंटर में जाऊं और वहां से मैं रिजर्वेशन कर लूं। तो दोस्तों मैं आपको बता देता हूं कि जैसे आप railway काउंटर में जाते हो tatkal का ticket book करना आपको इसी regret train में, तो आपको tatkal का तो ticket मिल जाएगा, क्योंकि जब ऑनलाइन मिल रहा है तो railway काउंटर से तो मिल ही जाएगा। लेकिन जैसे आप नॉर्मल जो रिजर्वेशन करते हो railway काउंटर से, वो आपको अलाउ करेगा या फिर नहीं करेगा, मैं यहाँ पर हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं हूँ। हो सकता है कि वो आपको अलाउ कर दे या फिर हो सकता है कि नहीं भी करे, क्योंकि सिस्टम से ही regret देखने को मिल रहा है, तो हो सकता है रेलवे काउंटर भी आपको अलाउ ना करें। इसके बाद से आप बोलते हो कि यार मुझे तो बैटिंग का ही ticket दे दो, तो वो लोग बैटिंग का भी ticket नहीं देंगे। तो regret का शायद यही मतलब होता है कि इसके बाद आप ticket book नहीं कर सकते। regret train होने के बाद अगर किसी को रेलवे काउंटर से रिजर्वेशन कराया है और उसको ticket मिल चुकी है तो आप मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बता देना। इससे क्या होगा कि दूसरे लोगों को भी हेल्प हो जाएगी। मुझे इसका अनुभव नहीं है क्योंकि मैंने प्रैक्टिकली ये सब करके नहीं देखा है, मैंने ऑनलाइन देखा है, इसलिए मैंने ऑनलाइन का आप लोगों को बता दिया है। अगर आपके मन में अभी भी किसी प्रकार का क्वेश्चन, मन में कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर पूछ सकते हो। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।